कुछ लोग सोते हुए सपने देखते हैं, कुछ लोग जागते हुए सपने देखते हैं। तो उन्होंने जागते हुए हो सकता है सपने में देखा हो कि एक लाख से ज़्यादा वोटों से हार रहे हैं और उसको जीत बता दिया हो। इसमें अगर किसी का टिकट कट गया या किसी को नहीं मिला तो इसलिए चुनाव कहीं और चला जाएगा, कोई कौन हमारा साथ दे रहा है, वो लोग बहकाने का काम कर रहे थे। ऐसा शब्द मेरे मुंह से नहीं निकला और ना कभी निकल सकता है भविष्य में भी, जिसमें उनका कोई सम्मान को जरा सा भी ठेस पहुंचाने की बात हो। बल्कि अगर देखा जाए तो पूरे bareilly में अगर ये नारा किसी ने दिया था कि नौवीं बार santosh gangwar, तो ये नारा देने वाला भी मैं ही था। तो लोग चलाते ज़रूर थे नाम, उसमें हमारा नाम भी चलाया, पता नहीं किस किस के नाम चला दिए, लेकिन ना तो हमने कभी किसी को बायोडाटा दिया, ना कभी कोई किसी को एप्लीकेशन दी, क्योंकि ये तो निर्णय पार्टी का है कि पार्टी किसको चुनाव लड़ाती है। भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व आ गया और यहाँ तो जो गठबंधन है उस गठबंधन के नेता भी नहीं आ पाए। अरे युवा हैं, आपको तो सौ सौ रैली करनी चाहिए, लेकिन जिनको आराम की आदत होती है वो मेहनत नहीं कर पाते। हम आदरणीय श्री santosh gangwar जी के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ रहे हैं और उन्हीं के नेतृत्व में हमने सारा चुनाव लड़ा है। कितने बजे तक ये हमें देखना चाहिए कि विपक्ष अपनी कुर्सी पर जमा रहेगा। चार जून को मिलेंगे और निश्चित रूप से कोशिश हमारी होगी कि वो दस ग्यारह बजे तक ही मैदान छोड़ दें। निश्चित रूप से आदरणीय chhatrapal gangwar जी भारी विजय करेंगे।
आदाब, नमस्कार, मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं the leader hindi. हम इस वक्त bareilly के महापौर umesh gautam के साथ में हैं। मतदान हो चुका है bareilly में और ईवीएम सील की जा चुकी हैं। उन ईवीएम में किसकी किस्मत खुलने जा रही है, इसको लेकर लोग अपने तरीके से खोजबीन में लगे हैं। उस राज को जो ईवीएम में बंद है उसको जानने की कोशिश कर रहे हैं। हम भी इसी मकसद से महापौर के पास आए हैं ये जानने के लिए कि जिस तरह से उन्होंने चुनाव लड़ाया है, जितनी मेहनत की है, उस मेहनत के बाद अब क्या रिज़ल्ट आने जा रहा है। असल रिज़ल्ट तो पता लगेगा चार जून को, लेकिन उससे पहले जिस तरह की चीज़ें चली हैं चुनाव में, उसको लेकर bareilly में ख़ास तौर से जिस तरह का माहौल है, लोग बहुत सी बातें कर रहे हैं। बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये क्लियर चुनाव है, बहुत से लोग कह रहे हैं कि फंसा हुआ है। मेरे साहब, क्या लगता है कि जिस तरह से ये चुनाव हुआ है, एक चूँकि एक बदलाव थे कई इस चुनाव में, तो क्या हम इसको कह सकते हैं कि ये एकदम साफ चुनाव है या फिर ये लगता है कि फंसा हुआ है?
जी। देखिए, लोगों ने इसको बनाने की कोशिश की थी कि ये फंसा हुआ चुनाव हो जाए, ये लड़ता हुआ चुनाव हो जाए, लेकिन ये उनके मन की मनगढ़ंत कहानियाँ थीं और कुछ लोगों के जो एक ही सोच के लोग थे, और वो भी अगर पूरी ताकत लगा लें तो पचास लोग होंगे, उनके मन की सोच ऐसी थी कि भाई ये चुनाव जो है इसमें अगर किसी का टिकट कट गया या किसी को नहीं मिला तो इसलिए चुनाव कहीं और चला जाएगा, कोई कौन हमारा साथ दे रहा है, वो लोग बहकाने का काम कर रहे थे। लेकिन जनता सब जानती है, जनता जानती है कि कोई भी टिकट अगर भारतीय जनता पार्टी किसी को भी दे रही है तो बहुत सोच समझ के दे रही होगी और जिनको अगर नहीं दिया गया तो उनको कहीं और बड़े कद पर बिठाया जाएगा। ये सोच के जनता ने, मुझे लगता है किसी की भी नहीं सुनी। और जो केंद्र सरकार की योजनाएँ हैं, जिस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार में माफिया राज को ख़त्म करके एक सुशासन लाया गया है, तो उस पर जनता ने मोहर लगाई है और निश्चित रूप से आदरणीय chhatrapal gangwar जी भारी विजय करेंगे।
कुछ ये था कि संतोष जी नहीं थे चुनाव में तो कुछ असंतोष झलक रहा हो, क्योंकि आपने भी चुनाव सभी जगह जाकर लड़ाया है।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। हम आदरणीय श्री santosh gangwar जी के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ रहे हैं और उन्हीं के नेतृत्व में हमने सारा चुनाव लड़ा है, तो मुझे कहीं कोई ऐसी दिक्कत नज़र नहीं आती है कि कोई किसी तरह का भी असंतोष हो। सभी लोगों ने पूरे मन से चुनाव लड़ाया है और हम एक एक बड़ी जीत करेंगे, ऐसा मुझे लगता है।
लेकिन चुनाव के दौरान कुछ चीज़ें आई, जैसे प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी जब भारत सेवा ट्रस्ट गए तो वहाँ पे कुछ ऐसी बातें हुई, कुछ ऐसे नारे लगे, फिर उसके बाद कुछ वीडियो एक जो आपका वायरल हो रहा था उसको हवाला देकर बहुत सी चीज़ें कही गई, तो कुछ ना कुछ तो था।
देखिए, ऐसा है कि लोगों को बाने कुछ बनाने का बहाना चाहिए था। अगर मैं अपने वीडियो की बात करूँ तो मैंने कहीं भी हमारे आदरणीय सांसद जी का कहीं भी कोई किसी तरह का ऐसा शब्द मेरे मुंह से नहीं निकला और ना कभी निकल सकता है भविष्य में भी, जिसमें उनका कोई सम्मान को ज़रा सा भी ठेस पहुंचाने की बात हो। बल्कि अगर देखा जाए तो पूरे bareilly में अगर ये नारा किसी ने दिया था कि नौवीं बार santosh gangwar, तो ये नारा देने वाला भी मैं ही था। तो अगर मुझे उनकी किसी भी तरह से कोई खिलाफत करनी होती तो मैं इस तरह की बात क्यों करता। तो ये सब बातें विपक्ष द्वारा फैलाई जा रही थी कि कोई ना कोई मोहरा बनाया जाए या किसी ना किसी के ऊपर इस बात को रखा जाए। तो उन्होंने हमारे वीडियो को हो सकता है कुछ तोड़ मोड़ के पेश करने की कोशिश की। हालांकि उस वीडियो को पूरे सभी लोगों ने खूब तन्मयता के साथ देखा कि शायद कुछ मिल जाए, लेकिन ऐसा कुछ था ही नहीं। तो कुछ लोगों ने, जो अति उत्साहित लोग होते हैं ना, हमारे माननीय सांसद जी के भी लोग हैं, करीबी लोग हैं, कुछ अति उत्साहित लोग हैं, उन्होंने वहाँ नारेबाजी करी, प्रदेश अध्यक्ष जी के साथ जिस तरह का व्यवहार किया वो अच्छा नहीं था। लेकिन ठीक है, अति उत्साह में लोगों ने किया होगा तो उससे हमें कोई ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जो सत्य है वो सत्य है। हमने कभी उनके सम्मान में, सांसद जी के सम्मान में कभी एक शब्द भी ऐसा नहीं कहा कि जो उनके सम्मान को ठेस हो जाए। तो ये बात सबको समझ में आ गई और बाद में जिस तरह से चुनाव फिर चढ़ा है, जिस तरह से लोगों ने बढ़ चढ़ के चुनाव में फिर हिस्सा लेना शुरू किया, तो मुझे लगता है कि हम लोग वही बड़ी जीत चार जून को निश्चित रूप से करेंगे।
जैसे आप नौवीं बार उनको सांसद बनाने की बात कर रहे हैं, तो भाजपा में तो बहुत पहले ही तय हो चुका था जो पिछहत्तर प्लस आयु वाले हैं उनको इस बार ब्रेक दिया जाएगा और उनकी कोई दूसरी भूमिका होगी। तो क्या आपको लगता था कि पिछहत्तर साल बाद भी santosh gangwar चुनाव लड़ जाएंगे?
देखिए, पिछहत्तर के वो अभी हुए ही थे, तो ऐसी उम्मीद थी कि उनको मिल सकता है, और क्योंकि उनके सामने किसी ने भी टिकट मांगा भी नहीं था, तो लोग चलाते ज़रूर थे नाम, उसमें हमारा नाम भी चलाया, पता नहीं किस किस के नाम चला दिए, लेकिन ना तो हमने कभी किसी को बायोडाटा दिया, ना कभी कोई किसी को एप्लीकेशन दी, क्योंकि ये तो निर्णय पार्टी का है कि पार्टी किसको चुनाव लड़ाती है। लेकिन आ, मुझे तो पूरा यकीन है कि उनको कोई अच्छी और बड़ी भूमिका भी मिलेगी। चुनाव में पूरी बीजेपी एक साथ थी, सारे लोग एक साथ चुनाव लड़ा रहे थे, लेकिन विपक्ष ने कहीं इसको भुनाने की कोशिश की कि एक विपक्षी नेता हमारे साथ हैं, हमारे पे आशीर्वाद, इस तरह के। लेकिन जनता सब समझती है साहब, आजकल जनता केंद्र सरकार के जो काम हैं उन्होंने देखा है, जो गरीबों को छत मिली है, जो महिलाओं को शौचालय मिले, महिलाओं को जो गैस के कनेक्शन मिले, जो माफिया राज से आज़ादी मिली है, जो गुंडागर्दी से आज़ादी मिली है, जो सम्मान माताओं बहनों का, किसानों का, युवाओं का जो हो रहा है, तो वो सब की नज़र में है। दुनिया में भारतवर्ष अर्थव्यवस्था में एक पांचवी बड़ी शक्ति विश्व में हो गया है, आने वाले समय में तीसरी बड़ी शक्ति होने, अभी अगर आप देखें तो लगातार ये तो विश्व के जो मापदंड हैं उसके आधार पर आ रहा है कि हम चौथी तो अभी हम ना बन जाएं, छः महीने के अंदर शायद चौथी बड़ी अर्थव्यवस्था हम लोग हो जाएं। तो इस पर मुझे लगता है कि आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी पर एक जनता का एक बड़ा विश्वास है। हमारे प्रदेश में, हमारे उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के ऊपर एक बहुत बड़ा विश्वास जनता का है, तो उसके सामने सब कुछ कमज़ोर है। और bareilly में ख़ास तौर से जिस तरह से विकास हुआ है, bareilly में जिस तरह से पूरा bareilly बदल के हम लोगों ने रख दिया है, तो ये हर बच्चे को, बुज़ुर्ग को, माता को, बहन को, सबको दिखाई दे रहा है। तो वोट उस नाम पे पड़ा है, क्योंकि जो विपक्ष है ये भी राजनीति करता ही रहा है, बड़े-बड़े पदों पर बैठा है, लेकिन ये विकास के नाम पर कुछ नहीं कर पाया। ये bareilly की जनता जानती है। तो bareilly की जनता आखिर किस आधार पर उनको वोट देगी? तो सबसे बड़ा मुद्दा यही है, और मुझे लगता है कि इस मुद्दे पर हम लोग बहुत मुखर भी रहे हैं। हम लोगों ने सब जनता के बारे में और जनता के सामने ये अपनी कार्यों को रखा है, तो निश्चित रूप से उसी आधार पर हम लोगों को एक बड़ी जीत मिलेगी।
जिस तरह से यहाँ पे पीएम मोदी का रोड शो हुआ, अमित शाह जी भी आए और मुख्यमंत्री तमाम जितनी भी विधानसभाएं थीं उसमें भी चक्कर लगा गए, तो ये कहा गया कि शायद चुनाव फंसा हुआ है, इस वजह से भारतीय जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है वो ज़्यादा मेहनत कर रहा है।
नहीं, देखिए, हमारे भारतीय जनता पार्टी में ख़ासतौर से अगर हम बात करें तो 2019 का चुनाव हो या 2014 का चुनाव हो, ये 2017 का चुनाव हो या 2022 का चुनाव हो या 2023 में हमारे नगर पालिका का चुनाव हो या 2018 में जो चुनाव हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से लेके हमारे बूथ अध्यक्ष से लेकर पन्ना प्रमुख तक सभी लोग अथाह मेहनत करते हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक एक दिन में तीन तीन सभाएँ, एक रोड शो ये लगातार किया है। तो इसमें ये सोचने की बात नहीं कि साहब यहाँ एक बार कहाँ नहीं गए। आप बताइए कि कहाँ नहीं गए, तो सभी हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार सभी जगह जा रहे हैं। सभी मंडलों में हमारे आदरणीय गृह मंत्री जी सभी जगह सभा कर रहे हैं। और सभा करने के पीछे क्या कारण है कि सभी लोगों को ये लगे कि भाई हम और हमारे जो शीर्ष नेतृत्व हैं वो भी जनता तक पहुँचे हुए हैं। जनता का एक एक आदमी, एक एक उनकी खबर सारे हमारे नेताओं के पास है कि क्या जनता चाहती है, जनता उनको भी देखना चाहती है, जनता उनको सुनना भी चाहती है। तो उसी के आधार पर मैं, मुझे तो लगता है ये कहने की बजाय अगर लोग ये कहते कि साहब बहुत मेहनत की, अब आ, हम भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व आ गया और यहाँ तो जो गठबंधन है उस गठबंधन के नेता भी नहीं आ पाए, तो ऐसे कहाँ व्यस्त थे? वो तो दो दो तो युवा हैं, वो क्यों नहीं जा पा रहे हैं? कोई बीस रैली कर रहा है, कोई पच्चीस कर रहा है, कोई तीस कर रहा है। अरे युवा हैं, आपको तो सौ सौ रैली करनी चाहिए, आपको तो पाँच पाँच छः छः रैली रोज करनी चाहिए, दोनों मिला के बारह रैली करिए। लेकिन जिनको आराम की आदत होती है वो मेहनत नहीं कर पाते।
अगर देखें पिछला चुनाव हम देखें तो भारतीय जनता पार्टी के santosh gangwar जीते थे, हाँ एक लाख।
एक लाख पैंसठ हज़ार।
इस बार जिस तरह से आमने सामने चुनाव हुआ है, जैसे दो ही कैंडिडेट थे, बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट का पर्चा खारिज हो गया था, तो क्या ये हार का और जीत का अंतर कम होने जा रहा है या ज़्यादा बढ़ेगा इस?
देखिए ये पर्चा खारिज हुआ, ये तो आमने सामने का चुनाव है और पिछला चुनाव भी लगभग आमने सामने का ही चुनाव था, उसमें भी हमारी बड़ी जीत हुई थी और इस बार भी बड़ी ही जीत होगी। चुनाव आमने सामने का है, ये सब लोग जानते हैं, तो उसी आधार पर चुनाव हुआ है। और मुझे लगता है कि इसमें कहीं कोई संशय नहीं किसी भी तरह का कि हमारे, हम लोगों को चुनाव में कोई दिक्कत है। अंतर कितना होगा ये चार जून को तय होगा, लेकिन निश्चित रूप से हमारी जीत बड़ी होगी।
लेकिन जिस तरह से वोट ऑफ परसेंट घटा है, जैसे हम बात कर लें तो कम से कम दो परसेंट से ज़्यादा कम हुआ है, तो इसका फ़ायदा या नुकसान भारतीय जनता पार्टी को होगा या गठबंधन को कुछ इसमें लग रहा है कि जो सरकार दस साल चली है उस तरह से जोश नहीं था, ये कहा जा रहा है मतदाताओं में?
देखिए दो परसेंट के आसपास जो वोट कम बताया जा रहा है, आ, वो उतना वोट उससे ज़्यादा बल्कि बढ़ा भी है। तो अगर हम ये कहें कि जो मतदाता नए बढ़े हैं, तो अगर दो परसेंट कम हुआ है तो अगर हम पिछले जनगणना की बात करें या 2019 में जितना हमारा वोट था, हमें वोट हमारा उससे ज़्यादा ही पड़ा है। और अभी ये जो आंकड़े जब आए थे, क्योंकि मुझे अभी पता नहीं कि हमारे जो वैलेट वाले हैं और जो हमारे बुज़ुर्गों के घर से वोट आके पड़ते हैं, वो उसमें जुड़े हैं या नहीं जुड़े हैं। अगर वो नहीं जुड़े हैं तो निश्चित रूप से ये मतदान प्रतिशत उससे ऊपर ही निकलेगा। तो क्योंकि पिछली बार जो चुनाव फर्स्ट और सेकंड फेज़ के हुए थे, उसमें उन वोटों को बाद में जोड़ा गया था। तो अगर उसके हिसाब से भी देखा जाए तो हम लोग एक अच्छी बड़ी जीत करेंगे। चुनाव में आ, हमारा जो पक्ष है, जिस तरह के हमारे काम हैं, बल्कि लोग तो दूसरे ज़िलों में उदाहरण देते हैं कि bareilly को जाके देखो कैसा काम हुआ है, तो उसका बेनिफिट निश्चित रूप से हमें मिलेगा। यहाँ का युवा, यहाँ के माताएं, बहनें, यहाँ के बुज़ुर्ग सब ये जानते हैं कि bareilly को जिस तरह से बदला गया है, अब उसमें हमें कुछ और चाहिए, ना कि ठहराव चाहिए। तो इसलिए सभी लोगों ने, मुझे जहाँ तक लगता है, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को चुना है।
पांच विधानसभा हैं यहाँ पर, तो पांच विधानसभा में अगर हम भोजीपुरा देखें सबसे ज़्यादा वोट वहाँ पड़े हैं, फिर उसके बाद मीरगंज है, और अगर हम शहर और कैंट की बात करें तो यहाँ सबसे कम मतदान हुआ है। तो अब अगर जब रिज़ल्ट आएगा तो आपको क्या लगता है कि सबसे ज़्यादा बड़ी जीत कहाँ से होने जा रही है?
देखिए, हम अब हम लोग कैंट भी जीतेंगे, हम लोग शहर भी जीतेंगे, हम मीरगंज एक बड़ी जीत करेंगे। भोजीपुरा में हम कांटे की टक्कर पर हैं, हम कुछ ना कुछ ऊपर ही जाएंगे। नवाबगंज में भी हम ऊपर ही रहेंगे। तो कहीं कोई नुकसान वाली बात मुझे नज़र नहीं आती है। कहीं पर जीत का अंतर थोड़ा कम हो सकता है, कहीं पर जीत का अंतर ज़्यादा होगा, लेकिन हम निश्चित रूप से सारी विधानसभाओं को जीतेंगे।
जब वोट पड़ रहे थे तो उस दिन मीडिया से बात करते हुए praveen singh aron ये कह रहे थे कि मैं एक लाख से जीत रहा हूँ।
देखिए, सपने देखने का अधिकार इस दुनिया में सभी को है। कुछ लोग सोते हुए सपने देखते हैं, कुछ लोग जागते हुए सपने देखते हैं। तो उन्होंने जागते हुए हो सकता है सपने में देखा हो कि एक लाख से ज़्यादा वोटों से हार रहे हैं और उसको जीत बता दिया हो, तो ये हो सकता है। अब मैं उनके सपनों पे इससे ज़्यादा और टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा कि सपने देखें, लेकिन सपनों में भी कहें मुझे आके झूठ ना बताओ, मुझे सच से सामना कराओ।
वो वैश्य जाति से आते हैं। इस बार ये कहा जा रहा था कि जिससे चुनाव वैसे ही हुआ है जैसे चुनाव होते रहे हैं। एक तरफ गठबंधन को लेकर शोर था, हमने बहुत से लोगों से बात की तो बहुत सा ऐसा वोट था कि जो वोट डालने के बाद ये बता दे रहा था कि किसे डाल के आए हैं। जैसे कालीबाड़ी के जो आसपास के जितने भी वो हैं वो bareilly कॉलेज पे पढ़ रहे थे, तो वहाँ लोग ये कह रहे थे, बहुत से लोग खामोशी से चले जा रहे थे। तो उनका ये था कहना कि जो अगर हम बात कर लें, हम अल्पसंख्यक वोट की बात करें तो अल्पसंख्यक वोट और प्लस जो उनकी जाति का वोट है वो उनको मिल रहा है, इस वजह से शायद उन्होंने एक लाख वोटों से जीत की बात कही।
देखिए, ये तो चार जून को खुल जाएगा कि कहाँ कितना वोट किसको मिला है। हमें भी अल्पसंख्यक समाज का वोट काफ़ी अच्छी मात्रा में मिला है। जब बूथ के रिज़ल्ट खुलेंगे तो मुझे तो लगता है कि कितने बजे तक ये हमें देखना चाहिए कि विपक्ष अपनी कुर्सी पर जमा रहेगा। ये बड़ी बात होगी, क्योंकि पंडाल में पूरे समय तक बैठे रहना ये विपक्ष के लिए संभव नहीं होगा। तो वो कितने बजे उठेंगे, हम भी वहीं होंगे और आप भी वहीं होंगे, तो देखेंगे, चार जून को मिलेंगे और निश्चित रूप से कोशिश हमारी होगी कि वो दस ग्यारह बजे तक ही मैदान छोड़ दें।
जी, तो आपको लगता है कि जो भाजपा का वोट बैंक है उसमें कहीं कोई सेंध नहीं लगी है, जिस तरह से वोट करते आते हैं लोग वैसे ही किया गया है?
बिल्कुल निश्चित रूप से वैसा ही वोट लोगों ने किया है, कहीं कोई शक कोई शुबा नहीं है। वोट निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी का जो वोट है वो भारतीय जनता पार्टी को ही पड़ा है, कोई भी उसमें किसी तरह का शक नहीं है, कोई शुबा नहीं है और निश्चित रूप से हम बड़ी जीत करेंगे। मेरी बात को आप नोट कर लीजिए, चार जून को भी ये इंटरव्यू मेरा चलाइएगा कि मैंने कहा था कि ये बड़ी जीत होगी। निश्चित रूप से ये बड़ी जीत होगी और हम लोग एक अच्छे मार्जिन से जीतेंगे।
लेकिन भाजपा के जितने सोर्सेज हैं, जिस तरह की उनकी रिपोर्ट तैयार होती है, जो पांचों विधानसभा हैं उसमें अब तक तो ये आंकड़ा आ गया होगा कि कितने वोटों से जीत रहे हैं।
जी। जी, देखिए, अब ये कह पाना, एग्जैक्ट कह पाना तो बहुत मुश्किल होता है कि हम लोग कितने वोट से जीत रहे हैं, पर अंतर लाख में, लाखों में ही होगा, हज़ारों में नहीं होगा, ये मैं कह सकता हूँ।
अभी आपने महापौर को सुना, काफ़ी हद तक जिस तरह की चीज़ें चल रही हैं bareilly के चुनाव को लेकर बहुत से लोग कह रहे हैं फंसा हुआ है, लेकिन मेयर साहब ने साफ कर दिया है कि चुनाव फंसा हुआ नहीं है और जिस तरह भारतीय जनता पार्टी को वोट मिलता है वैसा ही मिल रहा है। जो ये दावा किया जा रहा है कि जाति का वोट अगर praveen singh aron वैश्य जाति से उनको मिला है, तो ऐसा कोई सीन बना नहीं है। अब चार जून को देखते हैं, मेयर साहब खुद ये कह रहे हैं कि ये चार जून को भी उनका इंटरव्यू चलाना, देखते हैं चार जून को क्या रहता है।